Hello and welcome to the studio traders. Overality को आज के दिन हम ट्रेड कर रहे हैं। इसके अंदर जस्ट अभी हमने एक अपनी पोजीशंस बनाई है शॉर्ट साइड की तरफ। हमारा जो लेवल है 919.65 का, इस वाले पॉइंट्स के नीचे अपने एंट्रीज के कंफर्मेशंस लिए और यहाँ पर हमने अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया। ऑर्डर बुक ओपन कर लेते हैं जल्दी से। एस्प्रेसो ओके, तो ट्रेड बुक के अंदर हम लोग लॉगिन हो चुके हैं। यहाँ पर पोजीशन बुक देख लेते हैं। पोजीशन बुक, पोजीशन बुक 800 क्वान्टिटीज़ को हमने शॉर्ट किया हुआ है। पॉइंट हमारा जो है ट्रेड करने का नौ सौ अठारह रुपये साठ, नौ सौ अठारह रुपये साठ पैसे पर हमने शॉर्ट किया है। नौ सोलह अस्सी इस वक्त का प्राइस चला है। इसको एक बार पेज को रिफ्रेश कर लेते हैं। इस वक्त का जो अपना प्रॉफिट है fourteen, fourteen hundred and forty rupees का हमारा प्रॉफिट चल रहा है। वो फिर से रिफ्रेश कर लेते हैं। प्राइस है नाइनटीन हंड्रेड एंड ट्वेंटी रुपीज़ के अराउंड का हमारा प्रॉफिट चल रहा है। एंड अभी तक हमने कोई भी इसके अंदर स्टॉप लॉस ऑर्डर पर नहीं लगाया हुआ है। सो ऑर्डर बुक जब आप देखोगे तो सिर्फ एक ही क्वांटिटी हमारी, एक ही ऑर्डर हमारा लगा हुआ है एट हंड्रेड क्वांटिटीज़ को भी सेल साइड में। तो अभी बारी इसके अंदर स्टॉप लॉस लगाने की, तो जल्दी से स्टॉप लॉस लगा देते हैं अपना। मूव्स काफ़ी बड़े बड़े हो रहे हैं। फोर हंड्रेड रुपीज़, फोर थाउजेंड का प्रॉफिट हमारा यहाँ पर चल रहा है। And square of N S C, square of N S C नौ सौ चौदह है, नौ सौ बाईस रुपये पॉइंट साठ पैसे। ये अपना स्टॉप लॉस ऑर्डर रहेगा। ये क्या हुआ? ओह शिट, भारी मिस्टेक हो गई यहाँ पर। इतना अच्छा प्राइस मूव कर रहा है, सब कुछ बढ़िया है, ऑर्डर भी काफ़ी अच्छी जगह पर हमको मिल गया। स्टॉप लॉस लगाने के लिए देखिए गड़बड़ कर दिया हमने। अब कोई दूसरा ट्रेड फाइंड करते हैं, बिकॉज ओवरऑल्टी का जो हमारा लेवल था ट्रेड एग्जीक्यूट करने का वो अब काफ़ी दूर निकल चुका है। प्राइस अगेन जब हमारे प्री डिफाइंड लेवल पर आएगा हम तभी ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं, अदरवाइज यहाँ से अभी ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं करेंगे बिकॉज स्टॉप लॉस बहुत बड़ा आ जाएगा हमारा। तो अवॉइड ही करेंगे इसको आज के लिए, अब हम ट्रेड नहीं करेंगे क्योंकि बाहर निकल गए। देखिए छोटी छोटी मिस्टेक्स होते हैं जो कि live मार्केट में हम लोग कर देते हैं। रोज़ हम ये काम करते हैं लेकिन फिर भी कभी कभी हमसे ये हो जाता है, एसएल मार्केट का ऑर्डर प्लेस नहीं करते हुए हम डायरेक्ट उसके अंदर नॉर्मल ऑर्डर प्लेस करने चले गए और रिजल्ट आपके सामने है। देखिए पोजीशन बुक 3700 का प्रॉफिट बुक करके चुपचाप बाहर है, जबकि कितना अच्छा खासा प्रॉफिट यहाँ पर चल रहा होता हमारा, साढ़े चार पाँच हज़ार रुपये का प्रॉफिट चल रहा होता। ये भी और नीचे जाएगा, देखिएगा ये काफ़ी अच्छा मूव हम लोगों को दिखा देगा। कम से कम, कम से कम तो यहाँ तक तो दिखाएगा ही दिखाएगा, यहाँ तक आठ नौ हज़ार रुपये का प्रॉफिट हमें हो सकता था। चलिए कोई दूसरा ट्रेड फाइंड करते हैं, इसको जाने देते हैं, होता है ऐसा। अब जो ट्रेड हम एग्जीक्यूट करेंगे उसके एग्जीक्यूशन के बाद से हम उसको रिकॉर्ड करेंगे और आप लोगों के साथ हम शेयर करेंगे। सो फाइंड करते हैं, कोई अगर ट्रेड मिलता है तो उसको ट्रेड करेंगे एंड उसके बाद में हम इसको आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। थैंक्स।
सो ट्रेडर्स, आज हमने दो स्टॉक को ट्रेड किया। ओवरऑल में मॉर्निंग में हम तीन हज़ार कुछ रुपए का प्रॉफिट लेकर के बाहर निकल गए थे। एक्चुअली बाई मिस्टेक हम बाहर निकल गए, स्टॉप लॉस ऑर्डर लगाने के बजाय हमने उसके अंदर अपना डायरेक्ट ऑर्डर लगा दिया और वहाँ से बाहर निकल गए। कल शाम की class के जितने भी अटेंडीज थे, कल की class में हमने टाइटन को डिस्कस किया था। वन डे बिफोर हम कैसे किसी एक स्टॉक को रीड करते हैं और नेक्स्ट डे उसके अंदर के व्यूज़ कैसे बनते हैं हमारे। अभी देखिए यहाँ पर टाइटन पूरे दिन ये गिरता ही रहा है बिकॉज कल ये बहुत अपने क्रूशियल लेवल पर था। ओवरऑल्टी भी पूरे दिन गिरा है और टाइटन दोनों ही स्टॉक ने एक अच्छा खासा Movement हमको दिखाया है। यहाँ पर सबसे पहले अपनी ट्रेड बुक हम लोग ओपन करेंगे। सो ट्रेड बुक में प्रॉफिट्स, एंट्री पॉइंट वगैरह, यहाँ पर सबसे पहले पोजीशन बुक देखते हैं। पोजीशन बुक में आप देख सकते हो एक स्टॉक मॉर्निंग में जो ओवरऑल को हमने ट्रेड किया था थ्री थाउजेंड के अराउंड का प्रॉफिट था, इसको रिफ्रेश कर लेते हैं एक बार। एंड टाइटन को जो हमने ट्रेड किया था टेन थाउजेंड के अराउंड का प्रॉफिट, तो दोनों में मिला करके तेरह हज़ार सात सौ अड़सठ रुपये, मतलब thirteen thousand seven hundred sixty eight rupees का प्रॉफिट है। ऑर्डर बुक में आप देखोगे जो क्वांटिटीज़ हमने लगाई थी ओवरऑल्टी के अंदर, एट हंड्रेड क्वांटिटीज़ हमने ओवरऑल्टी के अंदर शॉर्ट की थी और टाइटन के अंदर थ्री सेवेंटी नाइन क्वांटिटीज़ हमने शॉर्ट की थी, बिल्कुल राउंड फिगर में। सो थ्री सेवेंटी नाइन क्वांटिटीज़ को भी एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं, थ्री सेवेंटी नाइन, ओके। अब आगे की वीडियो में हम कल के शाम की जो class की रिकॉर्डिंग है हम उसको आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। आप उसको देखोगे तो काफ़ी सारी चीज़ें समझ में आ जाएंगी। ज़्यादा नहीं, पाँच मिनट की वो जस्ट एक क्लिप है, वो एक कट है, वो क्लिप है, आप लोगों के साथ हम शेयर करेंगे तो समझ में आ जाएगा कि एक दिन कैसे, एक दिन पहले किस तरह से हम टाइटन को रीड कर रहे हैं और नेक्स्ट डे के मूव्स को किस तरह से एक्सपेक्ट करके आज हमने उसके अंदर ट्रेड एग्जीक्यूट किया। सो थैंक्स एंड स्टार्ट करते हैं। टाइटन के अंदर का ये वाला लेवल नाइन फिफ्टीन की कैंडल, ये वाले जो पॉइंट्स होते हैं, हमें करना क्या है, यहाँ पर देखिए जो दो कैंडल्स फॉर्म हुई है, मार्केट ने क्या किया, प्राइस को पकड़िएगा सिर्फ, कोई इंडिकेटर हम लोग यूज नहीं कर रहे इसके अंदर, सिर्फ रीडिंग कीजिए आप। एक ये वाली कैंडल हमारी बनी और इसके बाद से प्राइस ने देखिए इसके अंदर कितना बड़ा मूव दिखाया और मार्केट देखिए यहाँ पर आकर के क्लोज हो गई। इस वाली कैंडल का भी लो इसने ब्रेक कर दिया है ना। अब अगर प्राइस को नीचे की तरफ गिरना है तो क्या करना होगा, हमारी इस ब्लैक वाली कैंडल के नीचे जाकर के क्लोजिंग करनी होगी, तभी तो नया लो लगेगा ना। और जब तक ये लो प्रोटेक्टेड है इस वाले लेवल से हमारा प्राइस स्ट्रांग रहेगा, समझ रहे हैं। अब इसके बाद में देखिए हुआ क्या कि फ्राइडे का जो सेशन था इसमें प्राइस ने गैप अप ओपनिंग दे दी और गैप अप ओपनिंग के साथ में प्राइस अगेन हमारी इस वाली रेंज के अंदर और इस एक कैंडल के अंदर ही जाकर के क्लोज हो गया सीधे। मतलब कि जिस लेवल के ऊपर प्राइस हमारा नहीं निकल पा रहा था, मतलब यहाँ से प्राइस हमारा नीचे की तरफ गिर गया था। फ्राइडे के सेशन में फिर से मार्केट ने यहीं पर इसने अपनी जो क्लोजिंग है, ओपनिंग और क्लोजिंग, अगेन प्राइस ने इस रेंज के अंदर ही जाकर के इसने क्लोजिंग कर दी। क्या आपको ये देखने से लग रहा है कि प्राइस लास्ट Movement में यहाँ से मेरा गिरा था, फिर से प्राइस हमारा इसी लेवल पर है, क्या यहाँ से गिर सकता है नीचे की तरफ या नहीं गिर सकता है? और अगर ये स्ट्रांग है तो इसको क्या करना होगा, इस वाली रेंज के ऊपर जाकर के इसे ट्रेड करना होगा। इसको कह लीजिए या फिर ये वाले कैंडल, इन दोनों लाइंस के ऊपर में जाकर के इसको ट्रेड करना होगा। तो अगर इसे ऊपर की दिशा में निकलना है तो प्राइस क्या करेगा, या तो यहाँ से ये ऊपर चला जाए या तो फिर ये यहाँ से नीचे की तरफ गिर जाए। टाइटन को कल के दिन अपनी वॉच लिस्ट के अंदर ऐड कर लीजिएगा, देखिएगा अगर कल मार्केट गिरी तो टाइटन आपको कितना अच्छा मूव दिखाता है। रेंज के अंदर रहेगा तो ट्रेड मत करिएगा, इन बिटवीन ट्रेड मत करिएगा, सिर्फ ब्रेकआउट और ब्रेकडाउन इस तरह से आप टाइटन को देखिए। कोई भी लेवल जब आप मार्क करोगे तो जैसे जिस तरह से अभी हमने रीड करके बताया ना, कोशिश करो चार्ट्स को उस तरह से रीड करने की। कोई भी एक लाइन आप मार्क कर लो, कोई भी एक लाइन लीजिए, हमने इस तरह से अपनी लाइन्स को मार्क कर लिया, ड्रॉ कर लिया। अब आप रीड करो, प्राइस को रीड करो क्या हो रहा है। जैसे ये वाली लाइन है हमारी, तो इस लाइन से अगर आपको कुछ हम दें रीड करने के लिए तो आप कैसे रीड करोगे। प्राइस ने नीचे की तरफ क्लोजिंग की, इसके नीचे फिर देखिए प्राइस ने यहाँ पर आकर के क्लोजिंग कर दी और फिर से यहाँ पर क्लोजिंग कर दी। तो जब तक प्राइस हमारा इस कैंडल के लो के नीचे है मतलब गिर रहा है, इस वाली कैंडल के लो के नीचे गिर रहा है, और फिर यहाँ पर इसने क्या किया है, ये जो ब्लैक वाली कैंडल है इसके लो को प्रोटेक्ट कर लिया और अगेन प्राइस हमारी इस वाली कैंडल पर चली गई। क्या फिर से इसका मूव आपको नहीं लग रहा है कि डाउन साइड की तरफ अगर गिरता है तो, क्योंकि ऑर्डर सारे के सारे बचे हुए हैं ना, इस बीच के जितने भी अपने ऑर्डर्स हैं ये सारे के <coughs> ये सारे ऑर्डर अपने पेंडिंग पड़े हुए हैं। गैप अप के बाद में वो गैप फिल होता जरूर है, ये सारे ऑर्डर हमारे भी पड़े हुए हैं, अभी फिल नहीं हुए पूरी तरह से। तो जब तक यहाँ पर ऑर्डर ये फिल नहीं हो जाएंगे तब तक ना तो मार्केट यहाँ से नीचे गिरेगी और ना ही इस, ये वाले ऑर्डर फिलअप किए बगैर ये ऊपर जाएगी। तो नीचे तो इसको आना ही है। अब ये भले कल आए या तो फिर ये परसों आए, लेकिन नीचे आए बगैर इसके अंदर कोई Movement तो नहीं होगा, हंड्रेड परसेंट तय बात है। तो मार्केट नीचे तो गिरनी है, टाइटन नीचे आएगा और यहाँ से सपोर्ट लेकर के हो सकता है फिर से ये प्राइस अप मूव आपको दिखाए <clears throat> अगर इसको ऊपर जाना होगा तो। समझ रहे हैं अभी हमने क्या बताया, टाइटन एक लेवल हमने बता दिया, मार्क करके अपने पास रख लीजिए और देखिएगा इसको कि क्या होता है इसके अंदर। और इसी की तर्ज पर सेम ऐसे ही आपको अपने जो कुछ स्टॉक्स हैं उनके लेवल्स निकालो और उन लेवल्स के साथ में काम करने की कोशिश करो। क्लियर है? इतना सा काम आपको करना है। दूसरा, अभी जो एक्सरसाइज हम आपको देंगे करने के लिए ना, ये थोड़ी सी टफ एक्सरसाइज होगी। एक तो ये हो गई जो भी हमने बताया, अभी जो हम एक्सरसाइज देंगे ये टफ होगी इसलिए क्योंकि बहुत प्रॉब्लम इसके अंदर आपको आएगी, हमें अभी से मालूम है, करना ज़रूरी भी है। तो अभी आपने उस रिकॉर्डिंग को देखा, डे टाइम फ्रेम पर जब आप आओगे तो कल सिर्फ ये दो कैंडल्स फॉर्म हुई थी, ये वाली और ये ब्लैक वाली कैंडल जो कि आज फॉर्म हुई है ये नहीं बनी थी। हम सभी मार्किंग्स को डिलीट कर देते हैं बिकॉज कल हमने इस ग्रीन वाली कैंडल के थ्रू प्राइस को रीड किया था। इस ग्रीन वाली कैंडल के नीचे अगर प्राइस गिरता तो मूव अच्छा मिल जाएगा। अब देखिए आज के दिन क्या हुआ है, क्योंकि ये जो गैप्स थे ये सारे के सारे फुलफिल हुए, प्राइस का जितना भी टारगेट था, हालांकि पूरा टारगेट हम नहीं निकाल पाए क्योंकि एक, अ, मॉर्निंग में गलती कर चुके थे, तीन बजने वाला भी था, तो इसलिए हमने क्या किया कि चुपचाप छब्बीस सौ तीस रुपये का ये जो पॉइंट था ना एक राउंड फिगर में, यहाँ पर आकर के हमने अपने टारगेट्स जितने भी थे सारे के सारे बुक कर लिए। बाकी ठीक है, बारह तेरह हज़ार रुपये का प्रॉफिट हो गया था, तो अब ज़्यादा हम रुके नहीं यहाँ पर, और इस जगह पर अपने प्रॉफिट्स हमने कहीं बुक कर लिए, इसके ऊपर ही कहीं यहाँ पर अपने प्रॉफिट्स बुक कर लिए। क्वेश्चन ये उठता है <clears throat> डे टाइम फ्रेम पर जो ग्रीन कैंडल हमने मार्क की, देखिए ये ग्रीन कैंडल अपनी मार्क है, इसको एग्जैक्ट मार्क कर लें। मॉर्निंग में प्राइस ने क्या किया है, प्रीवियस डे के लो को पूरी तरह से यहाँ पर इसने ब्रेक कर दिया। फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर आ जाइए और ऊपर में जो लाइन है सबसे ऊपर वाली, इस लाइन को डिलीट करते हैं और ऊपर वाली लाइन को थोड़ा सा लेकर के चलिएगा। ओके, ये हमारा previous day, previous to previous day का लो पॉइंट था और ये मेरा प्रीवियस डे का लो पॉइंट था। प्राइस ने हाई वॉल्यूम के साथ में डाउन साइड की तरफ हमारे लेवल्स को ब्रेकआउट कर दिया। अब अगर हमें ट्रेड एग्जीक्यूट करना है तो हमने इसके अंदर लेवल कौन से निकाला अपना ट्रेड करने के लिए, प्रीवियस टू प्रीवियस डे का जो, प्रीवियस डे का जो मेरा लो पॉइंट था, एग्जैक्ट लो पॉइंट, इसके नीचे हमने यहाँ पर अपने एंट्रीज के कंफर्मेशंस लिए, स्विंग्स के अपने स्टॉप लॉस लगा दिए और टारगेट हमने आपको बताया ही कहाँ पर बुक किया। तो इस तरह से प्रीवियस डे की रीडिंग के अकॉर्डिंग हमने टाइटन को आज के दिन ट्रेड कर दिया। आई होप कि ये पूरी की पूरी चीज़ समझ में आई होगी। अगर क्लियर नहीं हुआ है, क्योंकि कल भी ये चीज़ हमने समझाई थी और अभी भी देखिए हम आपको समझा देते हैं कि प्राइस का अपना एक रेजिस्टेंस लेवल है। प्राइस ने हमारे इसी एक पॉइंट को ब्रेक करने के बाद में एक अप साइड का गैप अप ओपनिंग दे दी और गैप अप ओपनिंग दी है बिल्कुल अपने रेजिस्टेंस लेवल के पास में यहाँ पर। अब अगर इसको ऊपर की दिशा में जाना तो यहाँ से ऊपर की तरफ निकल जाए और अगर प्राइस हमारी इस ग्रीन वाली कैंडल के लो को या फिर कल के डे के लो को ब्रेक कर देता है तो बहुत ज़्यादा चांस है प्राइस अपने इस गैप को फिल कर दे और ये पूरा का पूरा गैप में कैश करने को मिल जाए। सो हमने क्या किया, सिंपली कल की रीडिंग के अकॉर्डिंग आज टाइटन के जो गैप्स थे उन्हें ही ट्रेड किया, इसके अलावा और कोई ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं किया। और जो सेकंड ट्रेड था हमारा ओवरऑल का, सो ये दो के दो ट्रेड हमने आज के दिन अपने एग्जीक्यूट किए एंड रिजल्ट्स आपके सामने हैं। देखिए छोटी-छोटी मिस्टेक्स हैं। अब ये भी सही है कि ओवरऑल्टी अगर हम ट्रेड ओवरऑल्टी से अगर हम बाहर नहीं निकले होते तो शायद हम टाइटन को ट्रेड नहीं करते, लेकिन ऐसी कोई कमी महसूस भी नहीं होती बिकॉज ओवरऑल्टी ने काफ़ी अच्छा मूव दिखाया है हमको। अगर हम रुक गए होते तो शायद मेरी ब्रोकरेज ही गई ना यहाँ पर, करीब तीन सौ और तीन सौ छः सौ रुपये की मेरी ब्रोकरेज जाएगी, तो ये तीन सौ रुपये मेरे बच सकते थे। यहाँ से देखिए प्राइस मेरा यहाँ तक गिरा है, करीब ढाई परसेंट का मूव, तेईस रुपये गिरा है, आठ सौ क्वान्टिटीज़ थी, लगभग सोलह, अब राउंड फिगर में अगर लेकर के चलें तो पंद्रह से सोलह हज़ार रुपये हमको मिलता। तो उतना ज़्यादा तो प्रॉफिट नहीं बिकॉज यहाँ से तो हम निकल ही गए। लेकिन दूसरा ट्रेड हमें टाइटन भी मिल गया और टाइटन जो हमको मिला वो करीब दस पैंतालीस या ग्यारह पैंतालीस के आसपास ये ट्रेड हमको मिला था, क्योंकि दूसरी या तीसरी बार जब प्राइस हमारा रिट्रेस होने के लिए आया यहाँ पर, तब यहाँ हाँ दस पैंतालीस पर ये ट्रेड एग्जीक्यूट हुआ अपना इस वाली जगह पर, स्विंग्स के स्टॉप लॉस हो गए। सो ओवरऑल ये अपना ट्रेडिंग सेटअप था आज का। आई होप कि वीडियो समझ में आया होगा। अगर आपने वीडियो से कुछ सीखा है तो उसको ज़रूर से ज़रूर लाइक कीजिएगा, कमेंट्स कर दीजिएगा एंड अगर चैनल पर पहली बार आप आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thanks and we will meet again.